नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी के स्ट्रेट जीरो क्लासिस में स्वागत हैं दोस्तों मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ एक उसम लेक्चर हमारे कुरूशेत्र एनालेसिस की सीरीज में दोस्तों कुरूशेत्र मंतली एक गवर्मेंट मैग्जीन है जो की गवर्मेंट आफ इंडिया के दुवारा पब्लिश की जाती है इस्पेशली अगर बात की जाए तो मिनिस्ट्री आफ रूरल डेबलमेंट के दुवारे में एक पार्ट अप्लोट कर चुका हूँ जिसमें हम लोगोंने बात की थी तीन आर्टीकल्स के बारे में ये सेप्टेμबर एडीशन के ऊपर दोस्तों हमारा सेकेंड पार्ट है और आज के बार्ट में हम की जहुत हरने की का कुछ कर रही है उसके बाद दूसरा topic जो हमने discuss किया था that is about the woman कि why woman is considered as a nucleus of family as well as a nucleus of our society and why it is very critical for the economic development of any country तीसरा जो important topic हमने discuss किया था that is about the digital technology how digital technology is helping rural India और how it is empowering rural India आज के particular lecture में दोस्तों हम लोग remaining जो 4 article हैं उनको discuss करेंगे जिसमें से सबसे पहला है स्यामा प्रसाद मुखरजी रूर्व अर्वन मिशन यानि जो स्यामा प्रसाद मुखरजी सरकार का जो scheme है योजना है mission है यह किस तरीके से rural urban divide यानि जो rural area है और जो urban area के बीच की खाई है उसको कैसे भरने की कोशिश कर रहा है उसके बाद हम discuss करेंगे मनरेगा scheme के बारे में कि how it is empowering the rural India and after that we'll discuss financial inclusion कि what is meant by financial inclusion and how it will inshrine into the inclusive growth और जो आखरी lecture रहेगा that is about the promoting livelihood through national rural livelihood mission तो यह chart topic आज हम discuss करेंगे so let's start with the first one तो आज का जो हमारा सबसे पहला topic है that is श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन mission समझते हैं भई कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन mission को लाने की ज़रुरत क्या थी what is the importance of having this mission तो अगर हम बात करें अपने देश की तो हमारे देश में ज्यादा तर एरिया rural area है कैसा है गाओ वाला area है जहां पर मतलब बोलते है ना जहां पर भारत बसता है तो that type of area is there ठीक है और उसके अलाबा सिर्फ rural area ही नहीं है कुछ ऐसे cluster of settlements है जो की मतलब वो मतलब you know vicinity में हैं बहुत सारे ऐसे cluster settlements है अब यह जो clusters है और वो उन में काफी potential था growth का और यह यह मर्ज हो सकते थे ऐसा economic drivers और economic drivers के तौर पर हो सकते थे और इनके पास काफी locational या competitive advantage था तो इनी सारी चीजों को harness करने के लिए हमें कुछ जरूरत थी कि सरकार कुछ initiative ले तो सरकार ने इनी clusters को classify किया as a rural area but with the urban amenities अगर रूर्वन शब्द का मैं आपको मतलब समझाओं तो इसका मतलब क्या होता है rural with urban amenities तो यह होता है रूर्वन mission का मतलब ठीक है तो hence taking cognizance of this government of India has launched Shiyama Prasad Rural Mission at developing such rural area by provisioning economic social and physical infrastructure facilities तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज के time पे भी 70% जो area है वो rural areas में आता है और 49% population यहाँ पे रहती है तो इसी लिए इस area को develop करना बहुत ज़्यादा important था और इस चीज को संग्यान में लेते हुए सरकार यह scheme लेके आई रूर्वन mission मतलब ना ही उनका जो rural उनका जो culture है ना ही वो खराब हो और भावे लेकिन urban amenities हो तो इसके लिए scheme लेके आई थी सरकार अब इस mission के हम aim की बात करते हैं कि भई सरकार इस mission से क्या पाना चाहती थी तो यह जो mission है यह इसकी में कोशिशती की rural growth clusters का development करें ऐसे clusters ऐसे clusters बनाये जाएं जहां पर कोई potential है और फिर वो all throughout चाहें फिर वो किसी state या union पर कहीं पर भी हो अगर एक बार ऐसे clusters को सरकार डेवलप कर लेती है तो overall development किसी भी region का ensure कर सकती है यह जो clusters हैं यह develop किये जाएंगे by provisioning of the economic activities या फिर providing skills to the citizens of that particular region या फिर बहाँ पर local entrepreneurship या infrastructure amenities प्रोवाइड करके तो यह सरकार की कोशिश थी rural mission को आप एक तरीके से समझ सकते हो कि it is kind of a developing a cluster of smart villages मतलब गाओं तो रहेंगे वो लेकिन ऐसे गाओं जो कि smart हैं यह जो सरकार का यह माना था ही है जो cluster सरकार develop करेगी as a rural clusters तो यह इनके यहाँ पर एकदम planned layout होगा यहाँ पर कुछ planning norms सरकार laid out करेगी जिनको हर एक मलब जिनको notify किया जाएगा हर एक state और union territories को state government क्या करेंगी ऐसे clusters को identify करेगी जो मलब सरकार ने framework दिया है उस framework के सबसे जो state government से वो identify करेंगी कि किन clusters को develop किया जा सकता है as a rural clusters यह जो clusters होते हैं यह तरीके से geographical continuous gram पंचायत हैं मतलब ऐसा नहीं है कि continuous gram पंचायत हैं जो बिख्री होई gram पंचायत हैं उनका एक group है एक समू है जिसकी population 25 से 50,000 तक वरी कर सकती है plain and coastal areas में और desert या hilly areas की बात करें तो 5000 से 15,000 मतलब एक limit रखी गई कि 25 से 50,000 तक की population के बीच में एक क्या कहते हैं यह rural urban cluster का development किया जाएगा similarly tribal area होगा अगर hilly area होगा तो पर 5000 से 15,000 की population के बीच में एक ऐसा cluster smart village develop किया जाएगा उसके अलावा there would be a separate approach for the selection of clusters in tribal and non-tribal areas तो यह सारा यह इसके aim है क्या है पहली बात तो growth clusters को develop करना और ऐसे clusters में कुछ amenities यानि ऐसी amenities जो cities में पाई जाती है smart villages का निर्मार्ट करना यह जो delineate करेगी सरकार मतलब एक proper planned layout देगी उसके अलावा planning norms define करेगी जिसके basis पे state government उनको identify करेगी और फिर वहाँ पे जो framework रहेगा उसको implement किया जाएगा state government के तवारा यह जो cluster है उसकी एक criteria है कि plain area में 25 से 50,000 और desert और अब हम बात करते हैं इस scheme को जब सरकार लेके आई in fact अगर आप हमारे जो पहले previous president थे अपीज अब्दुल कराम साब उन्होंने भी इसकी बात की थी ठीक है पूरा mission के मदद से अगर आपने पढ़ा हो पूरा mission ठीक है तो यह उन्होंने भी suggest किया था और इसी के बाद यह स्यामा पर साथ रूर्बन मिशन भी सरकार लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद और मतलब यह पॉलिटिकल विल होने के बाद भी यह जो scheme है वो प्रॉपली इंप्लिमेंट नहीं हो पा रही है तो सबसे पहली बात है lack of basic infrastructure development मतलब अगर आपको cluster करना है तो उससे पहले कुछ basic infrastructure तो होना चाहिए बाद पर basic infrastructure की कमी के चलते यह जो पुरी scheme है यह जो mission है वो प्रॉपली इंप्लिमेंट नहीं हो पा रहा है दूसरा migration कि जो जो public है मतलब जो गाओं की में रहने वाले पर लोग बागें जो यूथ है वो सब लोग क्या है वो cities में migrate करना चाहता है वो रहना ही नहीं चाहता है अपनी जगह पे तो यह migrate एक तो यह reason है मतलब एक है full factor और दूसरा होता है push factor कि मतलब due to the failure in agriculture क्योंकि agriculture में जो agriculture इंडिया में ऐसा बोला जाता है it is now not real remunerative ऐसा क्यों है why it is not remunerative because जो farm size है वो कम होती जा रही है productivity soil की कम होती जा रही है ठीक है तो इसकी बज़े से this guy is unemployment बढ़ता जा रहा है prices बहुत ज्यादा volatile होते हैं तो जिसकी बज़े से farmers होते हैं या उनके बच्चे होते है वो migrate करते जा रहे हैं जिसकी बज़े से क्या हो रहा है कि अब सरकार को समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए तीसरी जो दिक्कत है that is fragmented land holding जो मैं अलड़ी आपको बता चुका हूँ कि इतना बड़ा area ही नहीं है continuous litigation and pendency of cases related to titles making time lagging for implementation क्योंकि अगर आप समझ रहे हो न कि अगर cluster develop करना है तो cluster के लिए जमीन भी तो चाहिए लेंड चाहिए और आपको पता ही है वैसी हमारे या लेंड कितना इसकार्स है उसके बाद भी यह जो land holding सरकार को मिलती है वो काफी fragmented होती है अगर मिल भी जाती है तो उनके खिलाफ खुबाद ज्यादा cases होते हैं जिसकी बज़े से यह जो पूरी scheme है वो रुक्सी गई है चौथा जो reason है that is improper bank penetration and financial illiteracy जो की एक और बहुत बड़ी दिक्कत है कि सियामा प्रसाद viewer permission अच्छे से implement नहीं हो पा रहा है और फिफ्थ तिंग इस that is lack of access to technology climate change pattern जि इसकी बज़े से यह जो इसकी में वो proper implement नहीं हो पा रही है तो एक बार फिर से 22 करवाता हूं एक तो है basic infrastructure की कमी दूसरा है migration तीसरा है fragmented land holdings and litigations तो litigation एक आपका अगला point हो गया 5th point is improper bank penetration and financial illiteracy तो यह 5th point is lack of access to technology अब हम बात करते हैं वैसे यह जो mission था यह काफी promising mission था और मतलब इसकी जो impact होता वो भी काफी जादा बहुत ही जादा अच्छा impact होता in fact अगर आप देखोगे तो ऐसा बोला जाता है several reports आती है कि जो urban areas होंगे वही development के या वही engine of growth माने जाते हैं यानि अगर ऐसी बात है तो जिसके चलते क्या हो रहा है जो cities है वो बहुत जादा crowded होत रही है इसलिए उनको भी decongest करने के लिए it is very important कि do urban mission जो है वो successfully implement हो सके त सबसे पहली बात तो क्या है parents को motivate करने की जरूरत है parents को motivate करने की जरूरत है कि जो facilities है जो या तो facilities नहीं है तो उनका इस्तमाल करें और जहां पर facilities है उनको properly use करें जहां पर नहीं है बहां पर बनाई जाए और जहां पर है उनका इस्तमाल किया जाए volunteer groups बनाने का जरूरत है so that अगर यह volunteer groups होंगे तो वो बाकियों को अपने साथ ले के आएंगे और इस mission को implement करवाने में मदद करेंगे जो resources हैं उनको year mark करने की ज़रूरत है फिर चाहे वो पैसा हो, technology हो, technical help हो तो उन सारे resources को year mark करने की ज़रूरत है और devote करने की ज़रूरत है जो rural clusters है तो उनको इस तरीके से प्लान करने की ज़रूरत है कि जो rich or poor beneficiaries है वो साथ में मिलके आए मतलब ऐसा ना लगे कि सिर्फ कोई एक particular section ही society का उसको support करें अगला important बात है कि जो infrastructure constraint है उसको ठीक किया जाए मतलब road connectivity प्रोवाइट की जाए या फिर किया कहते है वहाँ पे electricity प्रोवाइट की जाए social infrastructure प्रोवाइट की जाए बैंकिंग प्रोवाइट की जाए तो यानि infrastructure जो constraint है उनको resolve करने की ज़रूरत है उसके अलाबा private sector को involve करने की ज़रूरत है post offices को इस्तमाल किया जा सकता है for या फिर as a efficient network for distributing the different things उसके अलाबा smart cards का इस्तमाल करने की ज़रूरत है तो यह सारे way forward में बोले जाते हैं अगर paper में आता है critically analyze the rule urban mission तो आप उसमें impediments बताएंगे और फिर उसमें आप बताएंगे way forward कि उसको ठीक कैसे किया जा सकता है parents को motivate करके volunteer groups को rope करके rule urban clusters के resources हैं उनको year mark करके rule urban clusters को equanimity के साथ implement करने की ज़रूरत है infrastructure develop करने की ज़रूरत है private sector का involvement ensure करने की ज़रूरत है post offices का use किया जा सकता है और smart card का इस्तमाल करके तो अगर आप देखें गाँ बड़ेगा तभी देश बड़ेगा यह इसकी tagline थी और अगर cluster level पर देखें तो देखें क्या होगा cluster level पर यह सारी चीज़े इस्तमाल होंगी house level पर यह सारी बतब यह सारी चीज़े प्रोवाइट की जाएंगी तो यह एक example है कि किस तरह का cluster बनेगा development of 300 blaze clusters as our rural growth centers empowered by urban amenities and infrastructure by 2019 this is the target of सेमा प्रसाद मुखरजी रूर्वन mission यह 300 ऐसे clusters develop करना चाता है जहाँ पर blaze label पर amenities यानि smart village develop किये जाएंगे और cluster level पर यह सारी facilities प्रोवाइट की जाएंगे तो आप देख सकते हैं so this is our rural mission अब हम बात करते हैं अपने next important article के बारे में which is on the mandriga यानि महत्मा गादी national employment guarantee scheme ठीक है तो empowering rural India सबसे पहले बात करते हैं कि भईया यह मन्रेगा scheme है क्या अब आप सब ही जानते होंगे 2005 में महत्मा गादी national rural employment guarantee act आया था और जिसकों लोग इस नाम से भी जानते हैं महत्मा गादी national rural employment guarantee scheme यह legislation है यह कब आया था August 25 2005 में कब आया था August 25 2005 में आई थी यह scheme ठीक है यह एक तरीके से right based approach का इस्तमाल करती है मतलब हर एक जो यूथ मतलब हर एक एडल्ट जो जो एडल्ट मेंबर रहेंगे किसी भी rural household में वो उसको कम से कम इस scheme के था सौ दिन का अनिस्किल्ड वर्क प्रोवाइड किया जाएगा सरकार के दवारा तो दा मंदेगा क्या करता है एक तरीके से legal guarantee प्रोवाइड करता है 100 दिनों की हर एक साल में adult members को किसी भी rural household के for public work और यह जो public work होगा वो unskilled manual work होगा at statutory minimum wages कि उससे कम रुपए नहीं मिलेंगे अगर ऐसा नहीं होता है तो उनको compensation दिया जाएगा उन्हें 15 दिन के भीतर उन्हें या तो job दिया जाए या फिर उनको compensation दिया जाएगा अगर हम बात करें इस scheme को monitor कौन कर रहा है तो ministry of rural development इसको monitor करती है in association with the state government यह act का main मकसद क्या था कि जो गाउं में रहने वाली public है उसकी purchasing power को improve कर सकें जो rural people है उनकी purchasing power को improve कर सकें by providing them semi or unskilled work especially people living in below poverty line यह जो scheme है उसकी कोशिचती की जो rich poor का gap है उसको bridge किया जा सके roughly one third of the stipulated work force must be women तो आप देख रहा हो किस तरीके से बंद रहेगा जो है वो women empowerment में भी मदद कर रहा है क्योंकि इसमें यह ऐसा बोला गया है कि एक त्याही काम जो है वो women's को allot होना चाहिए तो यह हमारी मंदेगा scheme अब बात करते हैं मंदेगा scheme में और क्या नए initiatives लिए गए हैं इसको और चादा effective बनाने के लिए तो जैसे इसमें एक जियो मंदेगा है जियो मंदेगा क्या है एक तरीके से मंदेगा के तहट बनाया गया कोई भी structure जो होगा उसको जियो टेग किया जाएगा जियो टेगिंग से क्या होगा उसकी proper planning की जा सकती है monitoring की जा सकती है और transparency ensure किया जा सकता है उसके अलावा यह जो जियो मंदेगा वाला initiative है यह implement किया जा रहा है 2016 से और अब तक कम से कम 65 लाख assets को जियो टेग किया जा चुका है उसके अलावा दूसरी चीज़ fund flow mechanism को streamline करने के लिए wages के payment में जो delay होता है उसको ठीक करने के लिए ministry of rural development क्या कर रही है national electronic fund management system को implement किया है 21 state और एक union territory में तो please याद रहा है क्या चीच implement किया है national electronic fund management system national electronic fund management system को implement कर रही है so that जो fund flow है और जो wages में delay होता है वो ठीक किया जा सके उसके अलावा 96% जो wages है अब वो electronically pay की जा रही है especially post office के जो accounts होते है है उनकी मदद से और तो यह भी एक बहुत अच्छा काम हो रहा है और जो चौथा important thing जो intervention है वो क्या है कि मंदेगा को simplify करने के लिए annual master circular circular यानि एक तरीके से यह समझ लो एक समाचार पत्र circulate किया जाता है जिसमें पूरे के पूरे काम सालवर के outline रहते हैं so that मंदेगा का जो काम है वो efficiently चल सके अगला जो intervention है that is कि सरकार ने मंदेगा workers का skill development करने की कोशिश कर रही है अगर उनकी skill development होगी तो वो और ज्यादा अच्छे तरीके से काम कर सकेंगे और जो मंदेगा के तरीके से काम होगे उनकी quality भी improve हो जाएगी तो जैसे मंदेगा workers through initiatives like जैसे कौन-कौन से initiative की मदद से सरकार मंदेगा worker की skill improve करने की कोशिश कर रही है बेर फूट technician and project life बेर फूट technician and project life लाइफ का full firm का है livelihood and full employment उसके अलावा ministry ने state exchange programs भी शुरू किये हैं तो इसमें क्या होता है कि जो states किसी भी state में कोई good practice है तो उसको replicate करने की कोशिश कर रही है तो यह भी एक बहुत अच्छा intervention है उसके अलावा नॉन प्रधान मंत्री ग्राम सड़क योजना को implement मंदेगा की मदद से करवाया जा रहा है so that एक तो मंदेगा के थुरू काम भी हो सकेगा और जो देखे क्या है प्रधान मंत्री ग्राम सड़क योजना आपको पता होगा कि यह all weather connectivity road provide कर रहा है unconnected habitats को तो इसमें criteria है कि अगर माल लीजे 200 से कम 200 जितनी पब्लिक रहती है अगर किसी हीली और ट्राइवल एरिया में तो बहाँ पे रोड बनाई जाए और 500 अगर लोग रहते हैं किसी भी plain एरिया में तो बहाँ पे एक रोड बनाई जाए उस settlement में ठीक है लेकिन कुछ ऐस इसे एरिया से जो इसके जो अभी include नहीं हुए है तो इसके लिए states क्या करती है अपनी खुद की scheme चलाती है जैसे MP वाले चलाते मुख मंतरी ग्राम सड़ा क्योजना तो ऐसी सड़ा क्यानी नॉन प्रदान मंतरी ग्राम सड़ा क्योजना वाली जो रोडे हैं वहां पे भी उस काम का भी upgradation अब मंदिगा के थ्रू किया जाएगा उसके अलाबा अब जो work मंदिगा के थ्रू होंगे तो अब इनके numbers बढ़ा दिये गए हैं अब इसको 8 से 23 कर दिया है तो अब ज्यादा से ज्यादा काम होगा तो अब ज्यादा employment प्रोवाइट किया जा सकेगा उसके हम लोगों ने जाना कि मंदिगा को और ज्यादा इंस्ट्रेंथन और ज्यादा सक्सेस्फुल बनाने के लिए सरकार ने कुछ interventions लिए हैं यह intervention क्या क्या है एक बार फिर से रिवाइज करवाता हूं जियो मंदिगा second is एक तो हो गया जियो मंदिगा initiative दूसरा क्या है national electronic fund management system to streamline fund flow तीसरा क्या है post office account का इस्तमाल होना मतलब electronically wage payment करना so that middleman corruption leakages को प्लक किया जा सके चौथा क्या है annual master circular so that सारे work पहले ही pre-plan हो फिफ्फ इस skill upgradation by barefoot technician and project life scheme sixth is horizontal sharing of information यानी state exchange programs seventh is non प्रदानमंत्री ग्राम सड़क योजना roads को include किया है eighth is work की जो category उसको increase कर दिया है आट से 23 और centralization को avoid करने के लिए ग्राम सबास को strengthen किया जा रहा है तो यह 9 चीजे की जा रही है अब हम बात करते हैं कि इस scheme की highlights कैसी रही तो ऐसा बोला जाता है कि 2016-17 अकेले में ही एक साल के भीतर ही कम से कम साड़े 6 लाक households को employment provide किया गया उसमें भी अगर हम बात करें तो जो number of person days थे पर household वो भी increase हुए है second important thing की जो मन्रेगा है जैसा की मैंने आपको बताए 2005 में एक्ट आया तो और यह efforts में आया था फरबरी दो 26 है across 200 of the india's poorest district in 27 states assuring 100 days of unskilled work in a year to one adult member of every household तो यह तो खेर इसका target है मतलब यह इसका एक feature है पहले ही 10 महीने में कम से कम 13 लाको सोरी यह अगर आप पढ़ोज है तो 1.3 करोड या फिर 13 million families को employment provide किया गया था और कम से कम 50 करोड रुपय को pump किये गए थे rural economy में तो आप समझ सकते हो कि rural economy को कितना फायदा हुआ होगा अगर हम बात करें आंदर प्रदेशिया eastern states की जहां पर poorest pockets है उन्होंने initial stage में काफी अच्छा काम किया था अगर हम अली trend की बात करें तो 15-20% जो लोग हैं वो migrate होते थे अब वो होना कम हो गए है वो migrate every year have not gone out since the launch of the scheme तो मतलब अगर पहले 100 लोग जाते थे इस scheme से पहले तो अब सिर्फ 80 ही लोग जाते हैं मतलब 15-20 लोग तो अब रुख गए समझ रहा तो यह एक इसका positive impact देखने को मिला है प्लस कनाटका में जो नरेगा वरकर्स हैं मतलब जो स्कीम के तहट है उन्होंने वहिया environmental friendly अर्थन ब्रिक्स बनाना शुरू किया है तमिल लाडू के 6000 sanitation वरकर ने cleanliness ड्राइब चलाई अंडर दी नरेगा प्रोग्राम ठीक है तो आप देख सकते हो कि नरेगा का यह इंपेक्ट रहा है क्या क्या इंपेक्ट रहा है एक बार फिट से बताता हूं कि employment प्रोवाइट किया तो पहला याद अखना फर्स्ट इज इंप्लोइमेंट सेकंड तिंग इस एक तो इंप्लोइमेंट प्रोवाइट तो क्या ही क्या उसके अलाबा बहुत जादा मतलब एक तरीके से money bump किया गया है है ग्रूरल एकॉनमी में उसकी मदद से क्या होगा डिमांड क्रियेट होगी तीसरा इंपोर्टेंट तिंग इस कि जो पूरेस्ट पॉकेट थी उन्होंने बहुत अच्छा काम करके दिखाया है फूर्थ इंपोर्टेंट तिंग इस इस्टॉप्ड माइगरेशन इस इंवार्मेंटल फेंडली प्रेक्टिस को डेवलप किया जा रहा है एंड एन अधर इंपोर्टेंट तिंग इस जो सैनीटेशन चलाई जा रही है अंडर नरेगा प्रोग्राम अब हम बात करते हैं इ इस स्की में जो पैसे दिये जाते है वो इस्ट्री लिमिट के हेसाब से दिये जाते हैं दूसरी दिक्कत है देलेट पेमेंट पेमेंट नहीं होते है या बहुत देरी से होते हैं, जो compensation वाला clause है, उसको धंसे follow नहीं किया जाता है, technological जो intervention सरकार ने लिए हैं, उनकी मदद से क्या होना चाहिए था, payment जल्दी हो जाना चाहिए था, लेकिन उनकी मदद से और ज्यादा delay हो जाता है, क्यों, because of the technological divide, फिफ्थ रीजन इस, inadequate grievance redressal system, कि मतला अगर किसी की शिकायत है, तो उसको कैसे ठीकिया जा, उसके लिए कोई प्रापदान नहीं है, तो ये इसमें कुछ major issues है, क्या है, low wage rate, fall in demand, second is delayed payment, less compensation, then technological interventions are delaying the payment, and fifth is inadequate grievance redressal system, is it clear to everyone, तो इसी के साथ हमारा ये जो नदेगा वाला initiative था, वो समाप्त होता है, अब हम बात करते है, financial inclusion for inclusive growth, सबसे पहला बात है, what is meant by financial inclusion, financial inclusion का मतलब क्या होता है, कि society के, हर बर्ग का, कि जो public है, उसको, उसको formal banking system में लेके आना, formal banking system में लेके आओ या ना आओ, लेकिन उसे सारी formal banking services provide करना, जैसे deposit करना, transfer करना, avail करना, loan avail करना, ठीक है, insurance policies लेना, तो अगर सारे citizens, सारी class के लोग, अगर formal banking services को avail कर पाते हैं, तो इसको बोलते है financial inclusion, financial inclusion कोई नया, कोई नया पंडा नहीं है, यह बहुत पहले से चला रहा है, यह तब से आ रहा है, since nationalization, जब nationalization of SBI किया गया था, nationalization of banks किया गया था, वो भी एक तरीके से financial inclusion का ही तरीका था, उसके अलाबा, है न, तो अभी अगर हम बात करते हैं, अब आज के टाइम पे यह इतना ज़्यादा ही कियो है, क्यों इतना ज़्यादा शोरूर है कि financial inclusion करवानी की ज़रूरत है, देखें, सबसे बड़ी बात क्या है, अगर financial inclusion होगा, तो हमारी जो saving, लोगों की saving करनी की आदत है, वो improve होगी, और अगर लोगों पैसा save करते हैं, बैंकों में, तो वो पैसा transfer होता है, investment के तोर पे, बैंकियों से invest करती है, ठीक है न, तो अगर saving rate बढ़ती है, तो economic growth भी बढ़ती है, तो एक तो saving rate को बढ़ाने के लिए, तो आप यह समझ लीजे, culture of saving डेवलप करने के लिए, दूसरा जो है, कि क्या कहते हैं, अगर जो lower income groups हैं, अगर वो financial inclusion में आ जाते हैं, या formal banking sector में आ जाते हैं, तो क्या होता है, एक तरीके से, वो अगर मालीजे कोई एकसिजेंसी आ जाती है, तो उस टाइम पर अपने आपको, अपनी problem को resolve कर सकते हैं, कैसे, loan लेके, transfers करके, quick transfers करके, तो यह एक बहुत बड़ा फायदा होगा, तो यानि financial inclusion, protect their financial belt, as well as other resources, financial inclusion से क्या होता है, जो vulnerable section है, उसका exploitation कम हो जाता है, क्योंकि, एक तो middleman नहीं रह जाते हैं, जो साहूकर बगएरा होते हैं, जो बहुत जाता पैसे लेते हैं, वो सारी चीजे problem ठीक हो जाते हैं, financial inclusion से जो gaps or leakages होते हैं, वो reduce हो जाते हैं, subsidy और belfares बगएरा के program बहुत अच्छी से implement हो पाते हैं, middleman reduce हो जाते हैं, corruption reduce हो जाता है, so this is the need, or this is the reason why financial inclusion is needed, अब हम बात क प्रदान मंत्री जीवन जोती बीमा योजना, इसमें insurance provide किया जाता है, 330 रुपए में हर सालाना, और 18-50 साल का कोई भी इंसान अपने आपको insure करवा सकता है, अगली स्की में प्रदान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इसमें सिर्फ 12 रुपए में, मात्र 12 रुपए साला में आपको insurance provide किया जाता है, इसमें 18-70 साल का कोई भी इंसान आजाता है, अगर मालीजी किसी की accidental death होती है, तो उसे 2 रुपए और इसकी permanent partial disability होती है, तो उसे 1 रुपए का धनराशी दिया जाता है, ठीक है, उसके अलाबा अटल pension योजना, अटल pension योजना के तैट क्या किया जितने भी citizen unorganized sector में है, वो national pension system को join कर सकते है, ठीक है, national pension system को join कर सकते है, so that वो बुड़े होंगे तो उन्हें pension मिलेगी, अटल pension योजना के तैट, fixed pension मिलती है, 1000 रुपए, 2000 रुपए, 3000, 4000, 5000, depending upon the contribution made by the individual, उसके लाबा सरकार एक और इसकी में लेकिया आई थी, प्रधान मंत इसमें तीन लोन दिये जाते हैं, एक है सिशू, दूसरा है किशोर, और तीसरा है तरुन, सिशू में 50,000 तक का लोन दिया जाता है, 50,000 से 5 तक के लोन को किशोर कहते हैं, और तरुन वाला जो लोन है, वो 5,10,000 तो ये भी financial inclusion को promote करने के लिए ही थी, फिर stand up India scheme, stand up India scheme में क्य किया जाता है, bank loan provide किया जाता है, 10,00,000 से लेके एक करोड तक का, हर एक कम से कम schedule का, schedule tribe को और एक कम से कम एक औरत entrepreneur को, ठीक है, तो ये भी एक scheme थी, उसके अलावा, उसके अलावा, बरिस्ट pension भीमा योजना, बरिस्ट pension भीमा योजना में क्या कहते हैं, ये है senior citizens के लिए और इसमें 9% guaranteed return का वादा करती है सरकार, तो ये भी एक financial inclusion का ही तरीका था, फिर सरकार एक और scheme लेके आई थी, जो 2014 में, उसका नाम था venture capital fund for schedule caste, यानि ये schedule caste में क्या कहते हैं, entrepreneurship को develop करने के लिए सरकार ने इस fund का निर्मार किया था, जिसमें कोई भी SE category, SE class से block करने वाला बंदा सरकार से पैसे ले सकता है, help ले सकता है, अगला important initiative था, credit enhancement guarantee scheme, तो credit enhancement guarantee scheme को भी announce किया गया था, 2014 में, और इसमें 200 करोड का एक fund allocate किया गया था, जो कि young startups, early startups को support करने के लिए था, especially SE category के लोग, या फिर new middle class category के लोग, उसके अरावा सरकार बहुत सारे financial literacy program भी चला रही है, जिसक के तहित लोगों को financially literate बनाया जा सके, और card acceptance infrastructure को भी boost कर रही है, तो ये सारे initiative है, which are promoting the financial inclusion, एक बार फिर से revise करवाता हूँ, प्रदान मंतरी जंदन योजना, प्रदान मंतरी जीवन जोती भीमा योजना, प्रदान मंतरी सुरक्षा भीमा योजना, अटल pension योजना, प्रदा अगर हम बात करें, financial inclusion के evolution की, तो आपको जैसे मैंने बताए, ये bank nationalization से सुरू हो गया था, जब सरकार ने RRBs बनाया, rural regional banks, या फिर सरकार जब lead bank scheme ले के आई, चलिए आपनो comment section में ये बताना, what is lead bank scheme, उसके अलाबा, establishment of RRBs, नावाट का creation के असर ने, और सरकार ने, जो फ financial inclusion के क्या benefits हो सकते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, इससे क्या benefit होते हैं, अब बात करते हैं, आज का हमारा आख्री topic, which is promoting livelihood through national rural livelihood mission, तो सबसे पहले तो हम यही जानेंगे, कि national rural livelihood mission, जिसको आजीविका के नाम से भी जानते हैं, है क्या, national rural livelihood mission को launch किया गया था, ministry of rural development के द सवरोजगार योजना का, इससे पहले, मतलब NRRM, यानि अजीविका mission से पहले सरकार चलाती थी, स्वर्ड, जैनती, ग्राम, स्वरोजगार, योजना, इसको ही सरकार ने restructure किया, नया package बनाया, और इसको लेके आगई सरकार, अजीविका mission के तोर पे, क्या नाम से, अजीव या फिर बात करें, जो ये लाइबली हुड मिशन है, इसका mandate क्या है, कि कम से कम, 10 करोड रूरल पूर को, जो की 6 लाग विलेजेस हमारे हैं, उनको क्या कहते हैं, उन तक पहुंचना, उनको लाइबली हुड प्रोबाइड करना, कितने 10 करोड लोगों को लाइबली हुड प चल ला आता, तो सरकार फिर अजीविक कमिशन क्यों लेकि आई, तो देखिए, NRLM जो है, वो डिमांड रवन स्ट्रेटिजी पे काम करता है, बनाव अगर पबलिक डिमांड करेगी, तो वहाँ पर ये कुछ ना कुछ अलोकेट करेगा, जबकि सौर जैंती ग्राम सरोजग किया जाता है, to prepare state perspective for the implementation plan, annual action plan, तो ताकि जो states हैं, वो इसमें बढ़ चरके participate करें, उसके अलावा इसमें participatory identification of poor instead of BPL, to identify its beneficiary, तो मतलब यहाँ पर जो poor हैं, वो खुद आगे बढ़ के आते हैं, ना कि सिर्फ BPL को एक criteria बना दिया है, तो ये 4 reasons हैं, जो कि इसको different बनाते हैं, क इसरा है states को encourage किया जाता है, कि वो अपने proper plan बनाए, implementation plan और action plan, और चोथा important बात है, कि poor's को identify किया जाता है, participation basis में instead of BPL, अगर हम इसके features की बात करें, तो जैसे, क्या-क्या इसके features हैं, इसमें universal social mobilization, universal social mobilization का मतलब क्या है, जो national rural livelihood mission है, वो ensure करता है, कम से कम एक member, हर एक identify household में, especially women को self-help group के network में लेके आया जाए, तो universal social mobilization, मतलब हर किसी को लाने की कोशिश कर रहे है, हर एक household में से, हर एक व्यक्ति, और कम कोशिश करेंगे कि women को, इस scheme के अंतरगत लाया जाए, उसके अलाबा promotion of institution of poor, मतलब, जैसे institutions of poor क्या मानी जाती है, self-help groups हो गए, या फिर cottage industries हो ग building and skill building, चौथा क्या हो गया, revolving fund and capital subsidy, revolving fund क्या हो गया, एक तरीके से, अलग-अलग रोजगारों के लिए fund provide कर देवाना, और capital subsidy क्या हो गया, कि अगर कोई काम वो कोई स्चुरू कर रहा है, तो उसमें जो capital वाला खर्चा आता है, वो उसके लिए subsidy सरकार provide करती है, universal financial inclusion, ठीक ह यह इसका अगला feature है, six is interest subsidy की जो ब्याज देते हो, उस पर सरकार subsidy देगी इसमें, उसके अलाबा work toward destabilizing and enhancing the existing livelihood, तो livelihood creation करना है नहीं, employment creation करना, उसके अलाबा infrastructure creation and marketing support, skill and placement project, rural self-employment training institutes का establishment करना, innovation को promote करना, और जो सरकार की scheme से उनको convergence करवाना, partnership, NGOs और civil society organization के संग partnership डवलप करना, for the strategic implementation, उसके अलाबा, पंचायती राज institution के साथ linkages बठाना, technical support provide करना, monitoring and learning, so these are the features of national rural livelihood mission, ठीक है, तो एक बार आप इनको go through कर लीजे, they are very easy and self-explanatory, क्या है universal social mobilization, पूर्स के institute को promote करना, capacity building और skill building पर ध्यान देना, revolving fund और capital subsidy, universal financial inclusion, उसके बाद interest subsidy का provision, और फिर जो लाइबलियोड का entire portfolio है, उसको provide करना, कि मदला अगर जो rural household होता है, वो किस-किस तरीके के काम करता है, तो उन सारे चीज़ों को समझना, infrastructure का creation करना, skills करवाना, skill provide करना, और फिर उनका placement करना, rural self-employment training institutes बनाना, जहांपे unemployed rural होट होंगे, तो उनको क्या कहते है, skills provide की जाएगे, train किया जाएगा, innovation को promote करना, मतलब इसमें directly ऐसा बोला गया है, इसकी में, अजीवी कमिशन में की 5% जो fund होगा, वो सिर्फ और सिर्फ innovation के लिए खर्चिया जाएगा, बागी programs को converts करवाना, NGUs बगएरा को rope करना, पंचायती राज इंस्ट्यूट्स का इस्तमाल करना, उसके अलावा technical support, monitoring and learning and funding pattern, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यह इन्फोग्राफिक की मदद से आप समझ सकते हो, कि किस तरीके से NRLM मदद करता है, पहले identify करेगा, फिर capacity building करेगा, फिर उनको facilitate कर रहेगा, मदब एक बार capacity देदी, तो फिर उन्हें बताएगा कि किस तरीके से वो अपने skill का इस्तमाल कर सकते हैं, और फिर उनको safety net प्रोवाइट करवाना, अगर हम बात करें, यहाँ पर सौट जन्ती, ग्राम सरोजगा, रियोजना का बार बार जिक्र हुआ था, तो इसको implement किया जा रहा था, एक अप्रेल 1999 से, और इसके यह सारे components हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं, तो दोस्तों इसी के साथ यह lecture समापत होता है, उम्मीद करता that everyone of you must have enjoyed as well as learned a lot, अगर प्लीज, आप से मेरी 2-3 questions हैं, जो मैंने questions पूछें, प्लीज आप उनके जवाब देना ना भूलें, second thing is, आप इस lecture को review करके बताएं, कि आपको यह lecture कैसा लगा, और आपके learning experience को किस तरीके से improve किया जा सकता है, as far as बात करी जाएं, इस document की, तो मैं इसको insta mojo पे, और इस 3-0 classes में share कर दूँँगा, वहाँ से आप इसको download करके, अपना revision कर सकते हैं, now let's move on to the next important section, तो दोस्तों, इसी के साथ की, आज का lecture समापत होता है, उमीद करता हूँ, that everyone of you must have liked, as well as learned a lot from this lecture, दोस्तों, अगर आपको कोई की query आती है, either in relation to this lecture, या फिर आपकी preparation में कोई भी ऐसा issue है, जिसके बारे में आपको कोई problem हो रही है, कोई query है, तो आप मुझे इस email ID पे mail करके, अपनी query को resolve कर सकते हैं, उसके अलावा आप मुझे call भी कर सकते हैं, मेरा ये mobile number, मैं आपको बता देता हूँ, तो आप इस पे call करिए, और अगर आपको होई query है, तो उम्मीद करूँगा, मैं उसको resolve करने की, और आपके call को जल से अल respond करने की, दोस्तों, एक और important बात, प्लीज आप इस lecture को review करना ना भूलें, आप इसको review कर सकते हैं, like या dislike बटन को click करके, उसके अलाबा दोस्तों, जो भी मेरे questions पूछे हैं, lecture के दौरान, आप उनको comment करके बताएं, प्लस आप ये भी बताएं, कि आप किस topic पे या किस issue के उपर कोई lecture चाहते हैं, मैं कोशिश करूँगा, आपकी request को जल से अल fulfill कर सको, और अगर आप चाहते हैं, कि आप timely notify हो सकें, मेरे lectures के बारे में, तो please इसको subscribe, और bell icon को click कर दीजिए, उसके अलाबा, if you find this lecture worth watching, तो please आप इसे share करें, अपने friends के साथ, अपने दोस्तों के साथ, so that वो भी इसका लाव उठा सकें, दोस्तों, at last, I just want to say thank you very much for watching this video, so patiently, all the very best for your preparation, मिलिंगे next lecture में, till then, दस्विदानिया.